पाकिस्तान में इंदरो नैशनल टी ट्वेंटी टूनॉमेंट 2021 खेला जा रहा और इस सीजन में भी एक से बढ़कर एक मुकाबले देखने को मिल रहे हैं टूनॉमेंट की 11 मैच में सिंटरल पंजाब और नौदन पाकिस्तान आपने सामने थे ये मुकाबला रावल पिंडी के पिंडी क्रिकट स्टेडियम में 30 सेटमबर को खिला गया और इस मुकाबले में सिंटरल पंजाब ने पहले बल्लेबाजी करते हुए सरिफ दो विकेट के नुकसान पर 200 रन पूर्ट पर लगा दिये थे सिंडरल पंजाब की तरब से कप्तान बाबर आजम ने हैरान कर देने वाली बल्लेबाजी इस दोरान की उरोंने तूफानी बल्लेबाजी करते हुए शतक ठोक टाला था जी हाँ पहले बल्लेबाजी करने उतरी सिंडरल पंजाब की तरब से एमस सहजाद ने 20 गेंदों पर 37 रनों की ताबड़ दोर शुरुवाद दी वहीं बाबर आजम अंत तक नाबाद रहते हुए 63 गेंदों पर 105 रनों की शानदार पारी खेली इस दोरान उनने 114 और 3 चक आ दिये आपको तादे इसी के साथ ही बाबर आजम ने कई बड़े रिकॉर्ट भी अपने नाम कत लिये आपको तादे टीट्वेंटी आई क्रिकेट में बाबर की ये 6 सेंचुरी थी अब पाकिस्तान में वो सबसे जादा टीट्वेंटी आई शातक लगाने वाले बाइस बन गये हैं उन्होंने एहमस एजाद और कामरान अकमल के रिकॉर्ट को तोड़ा एहमस एजाद और कामरान अकमल दोनों के ही नाम टीट्वेंटी आई फॉर्मेट में पांच-पांच शातक दर्ज थे इसके बाद खुर्रम मन्जूर का नाम आता है जिनके नाम चा की शातक दर्ज है आपको तदे टीट्वेंटी आई क्रिकेट में सबसे ज्यादा शातक लगाने का रेकॉर्ड अभी भी वेस्ट इंडीज के तिगज क्रिस केल के नाम है जिनोंने इस फॉर्मेट में 22 शातक ठोके हैं आपको तदे बाबर अजम ने इस मुकाम तक पहुच बनाने के लिए और वो क्रिस केल का भी बड़ा रिकॉर्ड तोड़ देंगे फिलाल के बाबर के नाम 185 इनिक्स में 6984 रन दर्ज है आपको तदे दो हजार एकीस में बाबर आजम ने टीट्वेंटी आई में 1292 रन ठोके हैं आपको तदे पाकिस्तान के मुहमद रिजवा के नाम इस साल टीट्वेंटी आई में सबसे ज़्यादा रन का रिकॉर्ड है लाल के लिए वीडियो में तमाम अप्डेट्स के लिए बने रहे हैं वन इंडिया के साथ